मुझे कभी-कभी दुख लगता है क्योंकि मैं इतना प्रेशर को झेल कर, इतना दबाव में मुझे सब पार्टी ने लाया, अलायंस करो, मैंने किसी का बात नहीं माना। मैंने अपने तिपरालैंड के लिए, अपने ग्रेटर तिपरालैंड के लिए मैंने किसी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। आज अकेला मैं सबसे बड़ा से बड़ा पार्टी से लड़ रहा हूँ, लेकिन कहीं-कहीं से न्यूज़ आया है कि कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, कोई ये कर रहा है। क्या दुख लगता है कि हमारे तिपरासा लोग बुबागरा का सैक्रिफाइस ही नहीं समझ सका। मैं बीमार आदमी अपना ट्रीटमेंट नहीं करके आप लोगों के लिए फाइट कर रहा हूँ, और कुछ-कुछ लीडर्स एमएलए बनने के लालच में, अपने स्वार्थ के लालच में ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में नहीं बोलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर इंडिपेंडेंट लड़ने का बात कर रहा है। आप लोग लड़ो, मैं आप ही के एरिया में आऊँगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि आप लोग ने क्या गलती काम किया है और मैं आपके खिलाफ बोलूँगा। आज आप tipra_motha के खिलाफ नहीं है जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। आज जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने स्वार्थ और लालच के लिए कर रहे हैं ना, ये मैसेज जा रहा है कि आप कभी दिल से आपने दोफा के बारे सोचा नहीं, आपने अपने बारे ही सोचा। करो, मुझे और मारो, मैं मर जाऊंगा और मेरे बाद क्या रहेगा तिपरासा का। आप लोग समझ लो, स्वार्थी होकर ओपनली अपने पार्टी के खिलाफ और मेरे डिसीजन, मेरा बुबागरा का डिसीजन के खिलाफ जाने से आपने सिर्फ मुझे दुख नहीं दिया है, आपने पूरा मूवमेंट को कमज़ोर किया है। सोचो, समझो और दिल से ग्रेटर तिपरालैंड के लिए 16 दिन काम करो। उसके बाद मेरे ऊपर छोड़ो, मैं क्या लिख के लाता हूँ। Belaino hambai.